अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. आप सब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ गाजर की हलवे की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है, Simple तरीके से मैं इसे बनाकर शेयर करने वाली हूँ। अगर आप इस रेसिपी को फर्स्ट टाइम भी बनाएंगी, आपका Gajar ka halwa बहुत ही मज़ेदार का बनेगा, बिल्कुल हलवाई जैसा ही इसका टेस्ट आने वाला है। तो इस रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखते रहिए, आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। तो चलिए जल्दी से इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। Gajar ka halwa बनाने के लिए मैंने एक किलो गाजर को पानी से अच्छी तरह से साफ़ करने के बाद उसे इस तरह से ग्रेट कर लिया है। तो आप इस तरह से ग्रेट करके भी Gajar ka halwa बना सकते हैं, या फिर आप प्रेशर कुकर पर बिना ग्रेट करे भी Gajar ka halwa बना सकते हैं। उसकी रेसिपी मैंने डाली हुई है, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डाल दूँगी, आप चाहें तो देख सकते हैं। एक किलो गाजर के हलवे के लिए मैंने यहाँ पर हाफ़ लीटर करीब पैकेट वाला दूध लिया है। नो नीड टू बॉईल लिखा हुआ है, आप देख ही सकते हैं। इसे हमें बॉईल करने की ज़रूरत नहीं, डायरेक्ट हम गाजर में इसे डालकर पका सकते हैं। इसी के साथ मैंने एक कप के करीब यानी 250 ml के करीब मैंने गाढ़ा मलाई वाला दूध लिया है। घर पर जो गाय का दूध आता है मैंने वही लिया है, मलाई वाला दूध। इसी के साथ मैं यहाँ पर 200 ml के करीब देसी घी ले ली हूँ। फिलहाल तो सॉलिड है, लेकिन ये पिघलने के बाद 200 ml के करीब हो जाएगा। और ये घर की बनाई हुई देसी घी है, इसकी रेसिपी मैंने अपलोड की हुई है, इसकी लिंक मैं डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर, आप चाहें तो देख सकते हैं। तो स्टोव के हाई टू मीडियम फ्लेम पर मैंने एक बर्तन रख लिया है जिस पर मैं हलवा बनाने वाली हूँ। आप कढ़ाई पर भी बना सकते हैं। अब मैं यहाँ पर पैकेट वाला दूध डाल देती हूँ। इसी के साथ हमें गाजर भी डाल देना है। दूध को बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है, पहले से बॉईल किया हुआ है। तो मैंने यहाँ पर गाजर डाल दिया है, इसे मैं एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। उसके बाद इस पैन को लिड से कवर कर दूंगी और 15 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर हम इसे पकाएंगे। गाजर सॉफ्ट होने तक हम इसे पका लेंगे। 15 मिनट के बाद अब जो है हमारा गाजर अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुका है। गाजर भी पानी छोड़ता है और दूध में भी हमने डाला हुआ है, तो दूध में अच्छी तरह से पक गया है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ, हमने जो एक कटोरी रखा हुआ है मलाई वाला दूध, उसे हमें यहाँ पर डाल देना है। इसी के साथ मैं यहाँ पर 2 से 3 चम्मच के करीब देसी घी भी डाल देती हूँ। बहुत ही खुशबू वाली देसी घी बनकर तैयार होती है। आप इसकी रेसिपी ज़रूर देखिएगा, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। तो अब मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और अब हमें क्या करना है, स्टोव का फ्लेम हाई कर लेना है। स्टोव के हाई फ्लेम पर हम इसे इस तरह से चम्मच चलाते हुए 8 से 10 मिनट के लिए पकाएंगे। गाजर सॉफ्ट हो चुका है, लेकिन हमें इसे और थोड़ा सा दूध में पका लेना है। तो देखिए यहाँ पर जो है 10 मिनट हो चुका है गाजर को दूध में पकते हुए। अब मैं यहाँ पर काजू और बादाम को डाल देती हूँ, जिसे मैंने बारीक काट लिया है। इसी के साथ मैं यहाँ पर किशमिश भी ऐड कर लेती हूँ। अब मैं यहाँ पर 100 ग्राम के करीब मावा भी ऐड कर लूँगी, जिसे मैंने हाथ से तोड़ लिया है। इन सभी चीज़ों को हम पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
अब मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ एक कप के करीब चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल लीजिएगा। मैंने एक किलो गाजर के लिए एक कप चीनी इस्तेमाल किया है। इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। चीनी को डिज़ोल्व होने तक हम अच्छी तरह से हाई फ्लेम पर इसे पकाएंगे। अब देखिए चीनी जो है डिज़ोल्व हो चुका है। अब हमें इसे इसी तरह से ही पकाना है जब तक ये पूरी तरह से सूख ना जाए। तो यहाँ पर देखिए चीनी सूखने लगा है और दूध भी जो हमने डाला है वो भी सूखने लगा है। तो गाजर में अच्छी तरह से ऑब्जॉर्ब हो जाता है और मावा भी हमने डाला है, बहुत ही मज़ेदार का हलवा बनकर तैयार होता है। फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच के करीब केवड़ा वाटर डाल देती हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर चार से पाँच छोटी इलायची को कूट कर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर सिर्फ केवड़ा वाटर का ही इस्तेमाल करूँगी। इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। और अब हमें यहाँ पर बाकी का जो देसी घी है उसे मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ। मैंने हलवा बनते वक्त भी दो से तीन चम्मच के करीब डाला हुआ था और बाकी का जो देसी घी है मैं यहाँ पर डाल दूँगी और इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब जो है फ्लेम मैं यहाँ पर मीडियम लो कर लूँगी और मीडियम लो फ्लेम पर हम इसे भूनते हुए पकाएंगे। तो देखिए अब जो है दूध और चीनी अच्छी तरह से गाजर ऑब्जॉर्ब कर लिया है। हमारा हलवा जो है बिल्कुल बनकर तैयार है। तकरीबन आपको हलवा बनाते वक्त एक घंटे के करीब टाइम लग जाएगा और आपका इस तरह से मज़ेदार का हलवा बनकर तैयार होगा। तो अब देखिए हमारा हलवा बिल्कुल तैयार है, बहुत ही मज़ेदार का हलवा बना है। अब मैं स्टोव को ऑफ़ कर लेती हूँ। आप इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए या फिर आप इसे ठंडा होने के बाद खाइए। बहुत ही लाजवाब हलवा बनकर तैयार होता है। मैंने जितने मेज़रमेंट के हिसाब से इसे बनाया है एक किलो गाजर से, आप एक बार ज़रूर बनाकर देखिए। अगर आप फर्स्ट टाइम भी इसे बनाएंगी आपका Gajar ka halwa बिल्कुल इसी तरह से ही बहुत ही लाजवाब बनकर तैयार होगा। तो फ्रेंड्स आज की गाजर के हलवे की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुंचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।